दोस्तो हम मेंसे बहुत से लोग किसी ना किसी सेलेबरिटी के फैन जरूर होंगे लेकिन कुछ लोग किसी सेलेबरिटी के इतने बड़े फैन होते हैं कि उनकी जिसे बनने की पूरी कोशिश करते हैं इन ही लोगों में से एक इंडियन बॉड़े बिल्डर दिपक नंदा भी है जो कि हॉलिवूड सुपरस्टार डुएन जोनसन के बहुत बड़े फैन है जिने आप और हम दा रॉक के नाम से भी जानते हैं तो दिपक दा रॉक के इतने बड़े फैन है कि वो उनकी तरह दिखन के लिए कुछ भी करने को तयार थे दिपक दिल्ले में रहते हैं और ये एक मिडिल क्लास फैनले में पेदा हुए थे ये हमेशा से एक बॉड़े बिल्डर बनना चाहते थे और जिससे कि आप जानते हो कि बॉड़े बिल्डिंग करने के लिए हिम्मत मेहनत और पेशेंस के साथ साथ बहुत सारा पेसा भी चाहिए होता है लेकिन दीपक के पास पेसों की कमी थी इसलिए उन्होंने बहुत ही कम एज में काम करना शुरू कर दिया था पहले तो उन्होंने एक शोरूम में फ्लोर क्लीनिंग का काम किया जिसके लिए उन्हें बहुत ही कम पेसे मिलते थे जिससे वो अपने डाइट और जीम की फीज देते थे और साथ इससाथ वो अपने फैमिली की हल्प भी करना चाहते थे 2011 में इन्होंने इज़ा जीम ट्रेनर की तोर पर एकाम करना शुरू कर दिया और इसके बाद कई सलो के मेहनात करके इन्होंने अपना जीम भी स्टार्ट किया जिसका नाम उन्होंने बीस्ट जीम रखा ये जीम साथ डेली में हैं और बहुत सो दिल्ली के लोग शाधिस जीम को जानते भी होंगे दिपक ने कई बादी बिल्डिंग कॉम्पेटिशन में हिस्सा लिया है और कई जीते भी हैं आज के टाइम पर दिपक को लोग इंडियन रॉक के नाम से भी जानते हैं और इनके टैटू भी दर आख सो बिल्कुली सिमिलर लगता है इनके इस टैटू की कीमत एक लाख रूपे है दिपक एक बड़े बादी बिल्डर होने के साथ साथ एक अच्छे इंसान भी है जो कि दुसरों के हल्प करने के लिए अमिश्य तयार रहते हैं दोस्तो ऐसी अमेजिंग फैक्ट्स और नॉलेज के लिए दा नॉलेज बुक को सब्सक्राइब करना मत बोलना वीडियो चलागा हो तो लाइक करना और इसे जारा से जारा शेयर करना